हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का All in One Study Hub में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए rtjco से पूछे कुछ सवाल लेकर आया हूं। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। आज का पहला सवाल है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? उत्तर है रजिया सुल्तान। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ों यानी गिल्स। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया? उत्तर है जॉन लॉगी बेयर्ड। पोंगल किस राज्य का फेस्टिवल है? तमिलनाडु। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने लगाया था? भगत सिंह ने। अंतरिक्ष यात्री यानी एस्ट्रोनॉट को ब्रह्मा आकाश किस तरह दिखाई देता है? ब्लैक। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ है? यानी Indian Council of Agriculture Research, New Delhi. भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ है? यानी Indian Council of Agricultural Research, Allahabad, Prayagraj. भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? यानी Indian Forest Research Institute, Dehradun. Next, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान कहाँ है? यानी National Research Centre of Camel, Bikaner. विश्व की सबसे गहरी नदी कौन सी है जो जायरे नदी के नाम से भी जानी जाती है? कॉन्गो। हड़प्पा के लोगों का सबसे प्रिय पशु कौन सा है? यह है कुबड़ वाला सांड। <clears throat> अगला सवाल है, सूरज से सबसे दूर प्लेनेट कौन सा है? उसको क्या कहते हैं? नेपट्यून। भारत के उपराष्ट्रपति कौन हैं? यह है वेंकैया नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कावेरी नदी कहाँ गिरती है? ये गिरती है बंगाल की खाड़ी में। अगला सवाल है, कौन सी नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है? ताप्ती नदी। कौन सी नदी भारत के केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है? सिंधु नदी नद। राष्ट्रमाला पुस्तक के लेखक कौन हैं? सोमेश्वर। दोस्तों, ये सवाल पूछे गए हैं। दाचीगाम राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर। ये भी सवाल आए हैं। कंगरा घाटी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? यह है छत्तीसगढ़। ये भी सवाल पूछे गए थे। अकबरनामा की रचना किसने की है? अबुल फजल। ये भी सवाल पूछे गए थे। हुमायूं नामा की रचना किसने की है? यह है गुलबदन बेगम। अगला सवाल है, लौगढ़ नामक किला किसने बनवाया था? बंदा बहादुर ने। भारत पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। ये भी rtjco की gk में पूछे गए थे। भारतीय वन्य जीव अनुसंधान संस्थान कहाँ है? यानी Wild Life Research Institute of India, यह है देहरादून। ये भी पूछे गए सवाल हैं।
गुलाम वंश की स्थापना कब हुई? 1206 ईस्वी। जीएसटी अपनाने वाले देशों की संख्या कितनी है, यानी number of countries adopting GSTs? 160।
Haryana दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 नवंबर। ये भी पूछे गए सवाल हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करिए। किसान दिवस कब मनाया जाता है? ये 23 दिसंबर को।
दोस्तों इस वीडियो का आखिरी सवाल है, केंद्रीय मृदा एवं लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ है, यानी Central Soil and Salinity Research Institute कहाँ है? यह है करनाल। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।